नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं, पाकिस्तान को बड़े बड़े झटके एक साथ लग गए और पाकिस्तान को झटके लगे क्या? वैसे भी पाकिस्तान की इकोनॉमी इस समय श्रीलंका से भी ज़्यादा ख़राब हो गई है। पाकिस्तान लगभग टूट की कगार पर है। उधर अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के बहुत बड़े, पाकिस्तान के कब्जे वाले बहुत बड़े हिस्से पर क्लेम कर रहा है। पाकिस्तान के अंदर आंदोलन चल रहे हैं। पाक ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर और आ, Pak occupied territory of Ladakh, इनके हिस्सों पर आंदोलन चल रहे हैं। बॉर्डर तोड़ देने की बात कर रहे हैं। भारत के साथ अधिमिलन या भारत के साथ वापस जाने की बात कर रहे हैं। लगातार वो क्लेम कर रहे हैं कि भारत ही हमारा देश है। ये सब कुछ चल रहा है, पाकिस्तान के अंदर चल रहा है। हमने पाकिस्तान के अंदर जो बयान सुने होंगे, उन बयानों में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री भी अभी भारत की तारीफ करने लगे, मतलब शहबाज शरीफ भारत की तारीफ करने लगे, इमरान खान ऑलरेडी कर रहे थे। यानी कि पाकिस्तान को अब ये एहसास हो गया है, या मैं कहूँ कि एहसास करवाने की कोशिश कर रहे हैं, शायद वो सिंपैथी गेन करने की कोशिश भी कर रहे हों भारत से, ये भी संभव है कि वो सिंपैथी गेन कर रहे हों, क्योंकि आ, हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान की इस दुर्दशा का मुख्य कारण अगर कोई है तो भारत के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी हैं, क्योंकि मोदी जी की जो शुरू में यात्राएं हुई उन्होंने पाकिस्तान को बिल्कुल एक्सप्लोर करके रख दिया, पाकिस्तान को बिल्कुल साफ दुनिया के सामने खोल कर दिखा दिया। चाइना के विषय में भी ऐसे ही कहा जाता है। चाइना को भी हमने बहुत सारे इंपोर्ट्स जो अननेसेसरी थे वहाँ से उन पर बैन लगा दिया है। बहुत सारी हमने बॉर्डर पर सिक्योरिटी बढ़ा दी है और जो इंपोर्ट हो भी रहे हैं उन पर सही से इंपोर्ट ड्यूटी लगे ऐसा भी सुनिश्चित करना हमने शुरू कर दिया है। तो चाइना की भी इकोनॉमी लगातार गिरी है। कोरोना काल में चाइना का भी संसार में बहुत कुछ गलत हो गया, गलत मतलब चाइना आ, बहुत कुछ एक्सपोज हो गया। अब चाइना लगातार पाकिस्तान का साथ दे रहा था यूएनएससी में। हमने बहुत सारे अमेरिका और भारत ने ज्वाइंट रूप से बहुत सारे सेशंस लेकर आए हैं, बहुत सारे रेजोल्यूशंस लेकर आए हैं, लेकिन हर बार रिजर्वेशन चाइना ने इस्तेमाल किया है। ऐसा ही एक बड़ा नाम अब्दुल रहमान मक्की का था, जिसको हम लगातार घोषित करवा रहे थे। हामिद वो उनके बा, बाकी लोगों के साथ, लश्कर तैयबा के साथ, कि किसी तरह से हाफिज़ सईद का ये जीजा है या साला है जो भी है, हाफिज़ सईद के साथ इसको भी बैन किया जाए, क्योंकि हाफिज़ सईद का ये इक्वल पार्टनर है। हाफिज़ सईद के इस मामले में अब पाकिस्तान को जो झटके लगे, वो झटका सबसे पहले तो उनको ये लगा कि चाइना ने उनका साथ नहीं दिया, यानी कि मक्खी को चाइना ने भी टेररिस्ट मान लिया।
दूसरा, टर्की ने उनको साथ नहीं दिया, जो कि टर्की तो को तो वो आजकल नेक्स्ट टू पाकिस्तान फ्रेंड अगर कोई है तो वो टर्की मानते थे। सऊदी अरेबिया लगातार उनसे कुछ इस तरह का दिशा दिखाई दे रही, हालांकि सऊदी अरेबिया उनको भूखा नहीं मरने दे रहा है, रोटी दल का इंतजाम थोड़ा थोड़ा करता रहता है। फिर भी पाकिस्तान में आटा दो सौ ढाई सौ रुपये किलो हो जाए, पेट्रोल ढाई सौ रुपये की हो जाए, तीन सौ रुपये की तरफ डॉलर का रेट बढ़ जाए, तो ये सब कुछ पाकिस्तान के अंदर चल ही रहा है। उनकी इकोनॉमी तो इस समय बिल्कुल बस्ट है, सरकार चलाने की स्थिति में नहीं। तो एक झटका पहला मैं कहूँ चाइना से लगा, दूसरा झटका मैं कहता हूँ कि सऊदी अरबिया से उनको लगा, तीसरा झटका उनको टर्की से लगा, चौथा झटका उनको यूएस से लगा, क्योंकि यूएस की कांग्रेस में यानी कि उनकी प्रतिनिधि सभा में उनके एक एमपी ने एक रेजोल्यूशन लेकर आए हैं, एक प्रस्ताव लेकर आए हैं। उस प्रस्ताव में उन्होंने ये क्लेम किया है कि नॉन नाटो एसोसिएटेड सदस्य, पाकिस्तान को हम सब जान ही रहे हैं कि पाकिस्तान को बाहर कर दिया गया था ट्रंप के द्वारा, फिर जो बाइडन आए तो बाइडन ने पाकिस्तान के साथ कूद गले उले लगना शुरू किया, और चूंकि बाइडन की पार्टी की भी पॉलिसी ऐसी रहती है इसलिए ये होना स्वाभाविक भी था। हिलेरी क्लिंटन आती तो वो भी यही करती। हाँ, डोनाल्ड ट्रंप की जो पार्टी है, रिपब्लिकन का मामला दूसरा है, डेमोक्रेट्स दूसरे तरह से डील करते हैं। डेमोक्रेट्स इनके साथ नज़दीक हैं, जबकि रिपब्लिकन लगातार विरुद्ध में है। रिपब्लिकन की बात अगर हम कहें तो जॉर्ज डब्ल्यू बुश या जॉर्ज बुश, ये सब इनकी अपने इस्लामिक कंट्रियों के प्रति इनका इनका व्यवहार, इनका इनका समव्यवहार या इनकी मानसिकता आपने देखी होगी। खैर, ये सब कुछ वहाँ चला। तो अमेरिका में जब जो बाइडन ने ये सब कुछ जरा सा पाकिस्तान को थोड़ा बहुत ढील वील देना शुरू किया एफ सिक्सटीन, और वो भी खासतौर से मुझे लगता है कि जब हमने रशिया का विरोध नहीं किया तो हमको कहीं ना कहीं प्रेशर में लाने के लिए या हमको कहीं पीछे बैकफुट पर ले जाने के लिए या हमको ब्लैकमेल करने के लिए उन्होंने पाकिस्तान के नस पर हाथ रखा। लेकिन मोदी जी को आप जानते ही हैं कि मोदी जी इस तरह की ब्लैकमेलिंग से डरने वाले नहीं हैं और इस तरह की ब्लैकमेलिंग वो मानते भी नहीं हैं। परिणाम ये निकला कि बाइडन की बाइडन के मतलब प्रशासन में भी उनको ये समझ नहीं पा रहे हैं कि वो भारत के साथ रहें या पाकिस्तान के साथ रहें। भारत की सिर्फ एक कंडीशन है कि जो भारत के साथ रहना चाहता है उसको पाकिस्तान का मोह त्यागना पड़ेगा, पाकिस्तान के नाम पर ब्लैकमेलिंग भारत से त्यागनी पड़ेगी। अगर वो पाकिस्तान के साथ ऐसा कुछ करता है तो भारत कहेगा कुछ नहीं, लेकिन भारत बैकफुट पर चला आएगा और भारत अपने पैर पीछे खींच लेगा, भारत दोस्ती का हाथ पीछे खींच लेता है। ये भारत ने अपना सिस्टम बनाकर रखा है। ये सब कुछ चल ही रहा था कि कांग्रेस में प्रस्ताव आ गया कि साहब नॉन नाटो सदस्य के रूप में पाकिस्तान को जो सरकार ने मान्यता दे रखी है उसको वहां से हटाइए। पाकिस्तान इस योग्य नहीं है कि वो यूएस के साथ अलायंस कर सके या नॉन नाटो सदस्य के रूप में उसको दर्जा दिया जाए, उसको उसको उतना फेम दिया जाए, उसको उतनी वैल्यू दी जाए। ये कुछ भी करने का काम नहीं है। ठीक है, बात अब वो प्रस्ताव आया है, उस पर वोट पड़ेगा, ये वो जो भी होगा। उधर तब तक Rishi sunak का जो बयान आया और Rishi sunak ने जो अपनी पार्लियामेंट में कहा, वो मुझे लगता है कि एकदम अनएक्सपेक्टेड टाइप का था। हालांकि एक्सपेक्ट किया जा सकता है, लेकिन अनएक्सपेक्टेड टाइप का था। एक्चुअली हुआ क्या कि यूके की नेशनल ब्रॉडकास्टिंग कास्टर जो उनके हैं बीबीसी, उन्होंने टू पार्ट की एक सीरीज एयर की और जिसमें PM MOdi को के टेन्योर को गुजरात समय को उन्होंने 2002 में राइट्स को वो किया और मोदी जी के ऊपर प्रश्न उठा दिए, मोदी जी को उसका दोषी ठहरा दिया। अब बात जब जब बीबीसी ने ऐसा कर दिया तो जाहिर सी बात है कि भारत के विदेश मंत्रालय या विदेश विभाग उनसे कहेगा, तो भारत के विवेक विदेश मंत्रालय ने ये बात कही कि भाई ये ठीक नहीं है, ये नहीं हमें स्वीकार है और यूके अगर हमसे दोस्ती करना चाहता है या हमारे साथ चलना चाहता है तो यूके को ये सब कुछ कर बंद करना पड़ेगा। अब जब यूके गवर्नमेंट ने बीबीसी को ऐसा कह दिया कि भाई ये नहीं करना है, तो फिर इस इस जो जो डॉक्यूमेंट्री थी, इस डॉक्यूमेंट्री को वहाँ की पार्लियामेंट में रखने का प्रयास किया गया। अब पाकिस्तान बेस्ड यानी कि पाकिस्तानी मूल के जो उनके एमपी हैं, मुसल मुस्लिम एमपी, उन्होंने ये कोशिश की कि किसी तरह से इसको रख दिया जाए और ये डॉक्यूमेंट्री दिखाई जाए कि कैसे आ, मोदी जी के समय पर क्या-क्या हुआ। तो वो डॉक्यूमेंट्री जैसी भी बनी होगी, हम सब जानते हैं कि क्या बनाया होगा। डॉक्यूमेंट्री दिखाने की बात जब पार्लियामेंट में हुई तो Rishi sunak ने उनका विरोध कर दिया और उन्होंने कहा कि भाई हम सरकार इसको अनुमति नहीं दे सकती, सरकार ऐसा नहीं कर सकती। अगर हम वो बीबीसी की जो डॉक्यूमेंट्री है उस डॉक्यूमेंट्री को रिकॉग्नाइज करती है अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट, तो फिर हम भारत की जो डिग्निटी है, भारत की जो जुडिशल सिस्टम है, इंडियन जुडिशल सिस्टम है, भारत की जो डेमोक्रेसी है, भारत की जो सॉवरेंटी है, उस सॉवरेंटी पर विश्वास नहीं कर रहे हैं और ऐसा करने का हमारा अधिकार नहीं है। यूके की पॉलिसी भारत के साथ नज़दीक जाने की है, तो भारत के नज़दीक यूके आएगा, ना कि भारत के विरुद्ध खड़ा हो। अब भारत के साथ अगर यूके को आगे के प्लान बनाने हैं, यूके को अपना स्थिति सही रखनी है और यूके की पॉलिसी नहीं है, यूके कभी भी भारत के विरुद्ध नहीं गया, ऐसा उनका कहना था कि भारत के कभी विरुद्ध नहीं गया यूके और यूके भारत के साथ रहना चाहता है। ये बोरिस या जॉनसन की भी यही बात थी, उनके बाद प्रधानमंत्री हुई, उनकी भी यही था। और लंबे समय से भारत के साथ किस तरह अलायंस हो, ये प्रयास किया जा रहा है उनकी तरफ से, क्योंकि उनकी इकोनॉमी भी ब्रेग्जिट के बाद कुछ बहुत अच्छी नहीं चल रही है। ये जो एमपी साहब हैं इमरान हुसैन, अब तारीफ तो इनकी ये करनी पड़ेगी कि पाकिस्तान बर्बाद की कगार पर खड़ा है, पाकिस्तान टूट सकता है, इंटरनेशनली पाकिस्तान की दशा बहुत ख़राब है, कोई भी पाकिस्तान को पैसे नहीं देना चाहता। उनके प्राइम मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि हम किसी देश के पास जाते हैं तो वो ये समझ समझने लगते हैं कि ये पैसे मांगने आए, हमको भिखारी समझ लेते हैं। उनको भिखारी समझकर वो ट्रीट करना शुरू कर देते हैं, चाहे हम वो भले ही वहाँ डिप्लोमेटिक कारणों से गए हों, लेकिन उनको लगता है कि पाकिस्तान के पास पैसे नहीं है तो पाकिस्तान पैसे मांगने आया। इसलिए उनकी दशा इंटरनेशनली बहुत ख़राब चल रही है, वो बहुत बहुत विकराल विपरीत परिस्थितियों से गुजर रहे हैं इंटरनेशनली। ये उनके प्राइम मिनिस्टर का ऑफिशियल स्टेटमेंट है। तो ऐसी सिचुएशन होने के बावजूद पाकिस्तान ओरिजिन के इमरान हुसैन, जो कि मिनिस्टर, जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, वो ये प्रयास करें कि भाई हिंदू मुस्लिम करके नरेंद्र मोदी जी जो हैं वो मुसलमानों के विरुद्ध हैं। और जैसा कि लगातार बहुत सारे बहुत सारे अपोजिशन पार्टियां, सोनिया गांधी ने तो यहाँ तक कह दिया था कि भाई ये तो खूनी बन जाए, ये तो हत्यारे हैं, पता नहीं क्या क्या कह दिया। तो ऐसी सभी बातों को Rishi sunak ने आड़े हाथों लेते हुए एक और झटका दिया है। तो इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि इंटरनेशनली मोदी जी की जो रिकॉग्निशन है उस रिकॉग्निशन को कोई समाप्त नहीं इस समय कर सकता है। और ये जो सारा प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है ये भारत के विरुद्ध कहीं ना कहीं कोई ना कोई बड़ा षड्यंत्र है। लेकिन जो झटके पाकिस्तान को लग रहे हैं उससे बिल्कुल साफ दिखाई देता है कि अगर पाकिस्तान के अंदर टूट होगी, पाकिस्तान में इवन अफगानिस्तान अगर हमला कर देता है तो भी पाकिस्तान को इंटरनेशनल पर्सनालिटी भाषण के अलावा कुछ करने वाली नहीं है। यूक्रेन से भी ज़्यादा बुरा हिसाब पाकिस्तान का हो सकता है अगर भारत और पाकिस्तान इस समय युद्ध कर जाते हैं तो। यानी कि ऐसी सिचुएशन आ सकती है कि दूर से तो लोग भाषण देंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यू इस समय पाकिस्तान का कोई साथ देने वाला भी है। लेकिन पाकिस्तान लगातार इन परिस्थितियों से गुजर रहा है। ये स्वाभाविक बंटवारा नहीं था, ये अस्वाभाविक बंटवारा था। अस्वाभाविक बंटवारा बहुत ज़्यादा समय तक नहीं चलता, 150 साल से ज़्यादा नहीं चल सकता, 70-75 वर्ष हो चुके हैं और ये बहुत लंबा नहीं चल सकता है। ये इसको तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट को एक बार फिर एक मंच पर आना ही होगा, क्योंकि ये तो 4-5 बार तो पिछले 2000 साल में ये दिख चुका है कि भाई इंडिपेंडेंट हो गए और फिर एक हो गए, कोई शासक आया फिर उसको एक कर दिया और उसने फिर यहाँ पर इंडियन सब कॉन्टिनेंट का ही भारत बनाया। मुझे लगता है और रिलीजन भी लगातार भारत के कई बार चेंज हो चुके हैं। तो अब समय आ गया है जब बेहतर भारत बने और जो लोग सनातनी पद्धति को छोड़ चुके हैं वो अपने पूर्वजों की पद्धति पर वापस आए। ये संभव है, हो भी सकता है। हम सबको प्रयास करना चाहिए कि ईश्वर से प्रार्थना की जाए कि ये सबको सद्बुद्धि दे, और इनको सद्बुद्धि देगा तो जाहिर सी बात है कि भारत एक सब कॉन्टिनेंट दोबारा बनकर तैयार होगा, जैसा कई बार हो चुका है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।